powerpoint की इस वीडियो में आज हम जानेंगे symbol के बारे में। अभी आप देख सकते हो symbol का जो मेरा ऑप्शन है वो डिसेबल है। इसको इनेबल करने के लिए आपको किसी भी एक टेक्स्ट बॉक्स के अंदर क्लिक करना पड़ेगा या फिर एक टेक्स्ट बॉक्स को ड्रॉ करना पड़ेगा। तो जैसे ही मैं टेक्स्ट बॉक्स के अंदर गया, यहाँ पर symbol का ऑप्शन मेरा इनेबल हो गया। अब मैं जब इस पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पर हमें काफ़ी सारे सिंबल्स मिल जाएंगे। इसके अलावा देखिए यहाँ पर फॉन्ट का ऑप्शन मिलता है। जब आप इस एरो पे क्लिक करोगे तो जिस तरीके का फॉन्ट सेलेक्ट करोगे उस तरीके के ही आपको symbol यहाँ पर शो होते जाएंगे। जैसे यहाँ पर देखिए विंगडिंग्स है, विंगडिंग्स पे क्लिक करोगे तो इसमें आपको काफ़ी सारे सिंबल्स मिलते हैं। इसके अलावा विंगडिंग्स टू है और भी हमें ऑप्शन मिल जाते हैं फॉन्ट के, जैसे विंगडिंग्स थ्री। तो जिस तरीके का आप फॉन्ट स्टाइल सेलेक्ट करोगे आपको उसी तरीके के यहाँ पर symbol मिलेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैं विंगडिंग्स को सिलेक्ट कर रहा हूँ और इसमें हमें काफ़ी सारे सिंबल्स मिल जाते हैं। यहाँ पर मैं नीचे करता हूँ इस एरो को तो देखिए काफ़ी सारे symbol आ रहे हैं। इसमें से मैं किसी भी एक symbol को सिलेक्ट कर रहा हूँ, जैसे टेलीफोन को सिलेक्ट करा। इसके बाद यहाँ पर इंसर्ट पे क्लिक करेंगे तो ये symbol हमारे powerpoint की स्लाइड में इंसर्ट हो जाएगा। देखिए यहाँ पर ये इंसर्ट हो गया। यहाँ पर देखिए मैं इसको क्लोज़ कर रहा हूँ। अब देखिए यहाँ पर आप इसके आगे चाहो तो आप टाइप भी कर सकते हो, जैसे यहाँ पर मैं लिख देता हूँ टेलीफोन, ठीक है। अब देखिए ये हमारा टाइटल टेक्स्ट बॉक्स था, इसलिए यहाँ पर symbol बड़ा आ रहा है। नीचे हमारा सब टाइटल टेक्स्ट बॉक्स है। यहाँ पर मैं symbol पे क्लिक कर रहा हूँ और यहाँ पर मैं ये एनवेलप ले रहा हूँ। इंसर्ट पे क्लिक करेंगे, क्लोज़ करेंगे तो देखिए एनवेलप आ गया। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ एनवेलप, ठीक है, एनवेलप हो गया ये। तो इस तरीके से आप symbol पे क्लिक करके किसी भी तरीके का symbol अपनी powerpoint की प्रेजेंटेशन में इंसर्ट कर सकते हो।